अगर आप लोगों को voter ID card download करने में कुछ इस तरीके का प्रॉब्लम आ रहा है तो ये वीडियो स्पेशल आप लोगों के लिए ही है। इस वीडियो को कंटिन्यूसली लास्ट तक देखना। लेकिन कुछ ऐसे लोग आए हमारी वीडियो पे जिनको अपना नाम, date of birth, gender, email ID, mobile number, photo ये सब चेंज करना है, तो आप भी इस वीडियो पे बने रहिएगा। ये वीडियो दोनों के लिए ही है, लेकिन जिसको ये वाला प्रॉब्लम आ रहा है उनके लिए थोड़ा सा स्पेशल है। तो जिनको भी अपना करेक्शन करना है या फिर ये वाला प्रॉब्लम आ रहा है वो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। चलिए आज की इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं और हम प्रॉब्लम दूर करते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि जब भी हम अपना voter ID card download करते हैं तो हमें कुछ इस तरीके का प्रॉब्लम आ जाता है, जहां पे हमसे ये कहते हैं कि आपने फॉर्म एट को फिल नहीं किया है, इस कारण से आप voter ID card को डाउनलोड नहीं कर सकते हो जब तक आप फॉर्म एट को फिल नहीं करते हो। लेकिन यह फॉर्म एट है क्या, इसको भरने का सही तरीका क्या है? फॉर्म एट का मतलब है कि आपको अपने voter ID card में मोबाइल नंबर को लिंक करना हो या फिर gender, date of birth, photo, नाम, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, ये सबको चेंज करना हो तो फॉर्म एट बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो चलिए आज की वीडियो में हम बताते हैं आपको फॉर्म एट को भरने का सही तरीका क्या है और कितने दिन में आपका ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगा या फिर जो करेक्शन करेंगे तो उनका कितने दिन में करेक्शन हो जाएगा। तो सबसे पहले आप इस पोर्टल पे आ जाएंगे जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। इसका आईडी पासवर्ड बनाने के लिए हमने बहुत सारी वीडियो में बताया है, लेकिन आज की वीडियो में डायरेक्टली हम जानेंगे फॉर्म एट को भरना का सही तरीका। तो सबसे पहले आपको फॉर्म एट भरने के लिए फॉर्म पे क्लिक करना है। उसके बाद एक ऑप्शन दिख रहा होगा सबसे लास्ट में फॉर्म एट, इस पे क्लिक करेंगे और सेल्फ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। फिर आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। अब आप, अब आपको ये वाला प्रॉब्लम दूर करने के लिए या फिर कुछ भी करेक्शन करने के लिए सेकंड नंबर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और ओके पे क्लिक कर देंगे। डायरेक्टली आपको नेक्स्ट करने आना है या फिर डायरेक्टली इसको स्क्रॉल भी कर सकते हो। ये वाले ऑप्शन को खाली ही रहने देना है, इसमें कुछ भी आपको फील नहीं करना है। डायरेक्टली इस वाले ऑप्शन पे आ जाएंगे जहाँ पे नाम, gender, date of birth, relation type, address, mobile number, photo, ये सारे चीज को आप चेंज कर सकते हो यहीं से घर बैठे बिल्कुल फ्री में। तो आप जो भी चेंज करना चाहते हो, जैसे कि फोटो, तो फोटो पे क्लिक करेंगे और फोटो को अपलोड कर देंगे। इसका सेम प्रोसेस है, कोई अलग सा प्रोसेस नहीं है। तो जैसे कि मैं मोबाइल नंबर यहाँ पे चेंज करना चाहता हूँ, को मोबाइल नंबर वो वाला बता देना है जो आप लिंक करना चाहते हो। उसके बाद सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे, वो ओटीपी आपको डाल देना है जो मोबाइल नंबर पर गया है। उसके बाद वेरीफाई पे क्लिक करेंगे, फिर नीचे नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद अब आपको कुछ भी फिल करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको अपना प्लेस डालना और फिर से नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद आपको अपना कैप्चर कोड को फिल यहाँ पर कर देना है। फिर आपको यहाँ पर प्रीव्यू एंड सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद डायरेक्टली स्क्रॉल डाउन करना है नीचे और फिर से सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद फिर से आपको यस वाले बटन पर क्लिक करना है और एक रेफरेंस नंबर आपको मिल गया होगा वहीं पर और मैसेज में भी आपको प्राप्त हो गया होगा। अब आपको यहाँ पर क्या करना है कि जो भी रेफरेंस नंबर मिला है उस रेफरेंस नंबर को यहाँ पर एंटर करना है। जो भी आपका स्टेट है उस स्टेट को यहाँ पर एंटर करेंगे। उसके बाद सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सर्च पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको बता दिया जाता है कितना दिन में आपका voter ID card में मोबाइल नंबर लिंक कर दिया जाएगा, कितना दिन में आपका बाकी करेक्शन कर दिया जाएगा। तो जो भी आपको टाइम यहाँ पर मिलता है वो टाइम को कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं किसी और वीडियो में और ये जानकारी आपको सही लगी होगी। इसमें आप ऑनलाइन ही मोबाइल को इसमें आप ऑनलाइन ही mobile number, email ID, gender, date of birth, photo ये सब चेंज कर सकते हो, लिंक कर सकते हो, ठीक है। इसमें आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। अब जो काम मैंने बताया वो हो गया आपका सक्सेसफुल। अब आपको कुछ भी आगे नहीं करना, बस सिर्फ आपको स्टेटस ही चेक करना और उसके अलावा कहीं फॉर्म नहीं सबमिट करना है, कहीं किसी को पैसे वगैरह नहीं देना है। चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।